तो लाइंस एंड एंगल्स वाला जो हम लोगों का चैप्टर है, वैसे तो वो ख़त्म होने में आ गया है, बस एक ही क्वेश्चन है जो उसमें, उस पूरे एंटायर चैप्टर में आपकी एनसीईआरटी से बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने योग्य है, वो ये है एग्जाम्पल नंबर एट। क्योंकि इस एग्जाम्पल नंबर एट में आपको कोई टू फाइंड जैसी चीज़ नहीं कही गई, ठीक है। इसमें जो चीज़ आपको कही गई है वो है प्रूफ that. तो प्रूफ that वाले सवालों को कई बार एक स्टूडेंट को समझने में दिक्कत आ जाती है कि अरे ये कैसे होगा, अरे वो कैसे होगा, है ना, इसमें ये स्टेप कैसे आई, वो स्टेप कैसे आई। इसीलिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो अभी यहाँ पर तुम लोगों को डायग्राम ऑलरेडी टेक्स्ट बुक में बनाकर दिया हुआ था। डायरेक्ट मैंने एनसीईआरटी के जो Solved Example जो रहते हैं ना, उसी से ये इमेज ली है, ठीक है। तो आपको अपनी टेक्स्ट बुक में इस तरीके का एक Solved Example में डायग्राम बना हुआ मिलेगा, ठीक है। अच्छा चलो अलग बात है, वो तो डायग्राम है नहीं है, आगे बढ़ते हैं। इसमें बोला क्या जा रहा है कि जो ट्रायंगल एबीसी आप लोगों के पास था, ठीक है, ये देखो, ये ट्रायंगल ए से लेकर बी, ए से लेकर सी और ये बी सी को मैंने ज्वाइन कर लिया। इसके कुछ एंगल्स आपको दिए हुए थे कि इस एंगल ए को हम एक्स कहेंगे, एंगल बी को हम वाई कहेंगे, एंगल सी को हम जेड कहेंगे। फिर उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि जो साइड ए बी है ना, उसको लंबा खींच लो, ठीक है, उसको लंबा खींच लो। तो हमने क्या किया, इसको देखो, ये साइड ए बी को इस तरीके से लंबा खींच लिया, ठीक है। हमने क्या किया, इसको लंबा खींच दिया। सिमिलरली जो साइड ए सी है, आपने उसको भी क्या कर दिया, लंबा खींच दिया। अब ऐसा करने से दो एक्सटीरियर एंगल्स क्रिएट हुए, ठीक है, दो एक्सटीरियर एंगल्स क्रिएट हुए, एक हुआ ये वाला एक्सटीरियर एंगल और एक हुआ ये वाला एक्सटीरियर एंगल। बट उनको इस एक्सटीरियर एंगल को क्या करना था, उनको इसका एंगल बाइसेक्टर बनाना था। तो उन्होंने क्या किया, इस ओबी को उनका एंगल बाइसेक्टर बना दिया और सिमिलरली यहाँ से सीओ को उसका क्या बना दिया, एंगल बाइसेक्टर बना दिया। अब तुम तो जानते हो कि एंगल बाइसेक्टर बनने की वजह से हमेशा किसी भी एंगल के दो टुकड़े हो जाते हैं, राइट, और वो दो टुकड़े बड़े वाले एंगल का बाई टू होते हैं। तो अगर मैं ये कहूँ कि आपके पास ये पहला टुकड़ा और ये दूसरा टुकड़ा, तो आप ये कह सकते हो कि एंगल वन और एंगल टू इक्वल होंगे।
है ना। एंगल वन और एंगल टू कितने होंगे, इक्वल होंगे। सिमिलरली अगर ओ सी एक एंगल बाइसेक्टर है तो वहाँ पे भी दो टुकड़े हुए होंगे और वहाँ पे भी दोनों टुकड़े इक्वल रहे होंगे, जैसे कि थ्री और यहाँ पर फोर। तो क्या लिख सकते हो, एंगल थ्री बराबर बोलो क्या आप लोगों का एंगल फोर। तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं, गिवन लिख देते हैं। गिवन में हमको क्या-क्या जानकारी पता है। गिवन में पहले तो जानकारी ये पता है कि in triangle A B C जो आपका एंगल ई बी सी, ठीक है, और जो आपका दूसरा एंगल है O C D are exterior angles. ये कैसे एंगल्स हैं, ये एक्सटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरा जो ओ बी है वो क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, और ओ सी जो है ये भी क्या है, एंगल बाइसेक्टर है। किसका एंगल बाइसेक्टर है, ऑब्वियस है कि उन ऊपर वाले दो एक्सटीरियर एंगल का। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कि वो किसका एक्सटीरियर एंगल है, ठीक है, इतनी जानकारी लिख दी। खैर अब हम लोगों को यहाँ पर टू प्रूव क्या करना है, क्वेश्चन में देखो टू प्रूव करने को क्या कहा है। टू प्रूव करने को उसने ये कहा है कि angle B O C 90 minus half होगा किस चीज़ के, एंगल बी ए सी के, यानी कि इस तरीके का कुछ काम करने को कहा है। खैर ये वाला काम हम डेफिनेटली कर लेंगे, बट इसको करें कैसे अब हमको वो सोचना है। तो इससे पहले भी मैंने एंगल बाइसेक्टर वाले तुम लोगों को कई बार क्वेश्चंस दिए हैं। तो जब भी मैंने तुम्हें एंगल बाइसेक्टर वाले क्वेश्चन दिए हैं, हमेशा हमेशा मेरा एक ही कहना था उसमें कि एंगल बाइसेक्टर की वजह से जो दो टुकड़े होते हैं वो दो टुकड़े हमेशा क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और आपको उनको बड़े एंगल का क्या करना चाहिए, बाई टू करना चाहिए, है ना। ओके ठीक है। अच्छा तो चलो इसके प्रूफ में आ जाओ। तो प्रूफ में सबसे पहली लाइन हम लोग क्या लिखेंगे कि ओ बी जो है वो क्या है, एक एंगल बाइसेक्टर है। किस चीज़ का एंगल बाइसेक्टर है, एंगल ई बी सी का। अगर वो एंगल ई बी सी का एंगल बाइसेक्टर है तो ज़रूर उसने उस एंगल ई बी सी के दो टुकड़े किए होंगे इक्वल वाले। एक को मैंने नाम दिया है वन और एक को मैंने नाम दिया है टू। तो इतना तो आपको लिख ही लेना चाहिए कि angle one equal to angle two, और वो बड़े वाले एंगल का बोलो कितना होगा, वो बड़े वाले एंगल का बाय टू होगा। क्या ये क्लियर है? प्लस हमेशा ना एंगल वन एंगल टू इन लोगों को कुछ लेट कर लेना चाहिए, ठीक है। जैसे लेट करने से कैसा होता है, हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है, हमें दो दो वेरिएबल्स ना लेते हुए थोड़े कम वेरिएबल्स में काम करना पड़ता है, थोड़े कम वेरिएबल्स में हम लोगों को काम करना पड़ता है। तो देखो ऊपर वाले एंगल को तो ऑलरेडी एक्स डायग्राम के अकॉर्डिंग लिया जा चुका है, इस वाले एंगल को ऑलरेडी वाई लिया जा चुका है, इस वाले एंगल को ऑलरेडी जेड लिया जा चुका है। तो मैं इस एंगल वन और एंगल टू जो कि आपस में इक्वल एंगल है, इन्हें मैं पी लेट कर लेती हूँ। कितना लेट कर लेती हूँ? पी। तो एंगल वन और angle two equal to P हो जाएँगे और ये बड़े वाले एंगल का बोलो कितना रहेंगे, ये बड़े वाले एंगल का बाई टू रहेंगे। ठीक है। सिमिलरली जो हम लोगों का ओ सी है, ये ओ सी भी तो क्या है, एक एंगल बाइसेक्टर है। ओ सी भी तो क्या है, एंगल बाइसेक्टर है। ओ सी किस एंगल का एंगल बाइसेक्टर है, जरा डायग्राम को देखो। तो डी सी बी इसका एंगल बाइसेक्टर है, यानी कि मैं कह सकती हूँ एंगल बी सी डी का। उसके भी दो टुकड़े हुए होंगे और वो दोनों टुकड़े इक्वल होंगे। तो उसके जो दो टुकड़े हुए हैं उनको हमने ले लिया थ्री और फोर, और वो बड़े वाले एंगल का क्या है, बाई टू। ये तो मेरी हमेशा सबसे पहली अप्रोच होती है कि जब भी आपको इस तरीके से दिया जाए एंगल बाइसेक्टर का कंसेप्ट, तो हमेशा इतना तो लिख ही लो। मुझे नहीं पता कि आगे इसकी नीड पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी, बट हो सकता है कभी पड़ जाए। तो क्या लिखना है एंगल बाइसेक्टर को देखकर ये आपको पता होना चाहिए। और इसी एंगल थ्री और इसी एंगल फोर को मैंने कितना अज्यूम कर लिया बताओ, आप लोगों का क्यू अज्यूम कर लिया। डन। ठीक है, रुको, थोड़ा सा साउंड हो रहा है इसमें, एक मिनट रुको। ठीक है, अच्छा अब हमने इसको क्या अज्यूम कर लिया, अपना क्यू अज्यूम कर लिया है। अब आगे क्या करें, क्योंकि मैथ्स का मतलब ये नहीं होता है कि आप बेसिकली सोल्यूशन रट रहे हो, आपको सोचना आना चाहिए कि अच्छा अगर मेरे को कभी इस टाइप की लैंग्वेज किसी भी और अदर क्वेश्चंस में देखने को मिलती है तो मैं वहाँ से मैं क्या सोचता या मैं क्या सोचती, वो ज़्यादा ज़रूरी होता है आप लोगों के लिए। खैर अब और क्या किया जा सकता है यहाँ पर, सोचो ज़रा, छोटा सा बुद्धि लगाओ। एंगल बाइसेक्टर दिया था, एंगल बाइसेक्टर को तो हमने कर लिया। अब डायग्राम में और क्या दिया है, डायग्राम में ये दिया है कि एंगल ई बी सी, ठीक है, एंगल ई बी सी और एंगल डी सी बी। अच्छा मैंने यहाँ पे एरर कर दी, एक मिनट, यहाँ बी लिखना चाहिए था, मैंने ओ लिख दिया। ठीक है, ये दोनों एक्सटीरियर एंगल्स हैं। तो अगर ये दोनों एक्सटीरियर एंगल्स हैं, तुम्हें नहीं लगता तुम यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल वाली प्रॉपर्टी लगा सकते हो? ठीक है, बराबर, आप यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल वाली प्रॉपर्टी लगा सकते हो। कैसे, देखो आपके पास ये एक ट्रायंगल है, जिस ट्रायंगल का नाम है ए बी और ये सी।
इसकी लाइन को एक्सटेंड किया गया और यहाँ पे कौन सा पॉइंट लिया गया है, यहाँ पे ई पॉइंट लिया गया है, तो ये एक्सटीरियर एंगल हुआ कि नहीं हुआ? और क्वेश्चन वाला इसको ऑलरेडी एक्स कह रहा है, इसको ऑलरेडी वाई कह रहा है, इसको ऑलरेडी जेड कह रहा है। तो यानी अगर मान के चलते हैं मेरे पास एक ट्रायंगल ए बी सी है, तो इन ट्रायंगल ई बी सी जो मेरा एंगल ई बी सी है ये क्या है, एक एक्सटीरियर एंगल है, ठीक है, बराबर। तो यहाँ पे मैं क्या प्रॉपर्टी लगा सकती हूँ कि यहाँ पे हम लोग एक प्रॉपर्टी लगा सकते हैं बाय एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। तो अगर मैं एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी लगाती हूँ तो तुमको इतना तो पता होगा कि एंगल ई बी सी किसके बराबर होगा, दो अंदर के रिमोट इंटीरियर्स के बराबर होगा, जो कौन है, एक है एक्स और एक है जेड, है ना। ई बी सी के रिमोट इंटीरियर्स कौन है, ई बी सी के रिमोट इंटीरियर्स एक्स और जेड है, ये मानते हो, ठीक है। कुछ और सॉल्व कर सकते हो क्या मैम? देखो अभी तो मुझको जितना समझ में आ रहा है गिवन डेटा के अकॉर्डिंग, डायग्राम के अकॉर्डिंग मैं वो लिखते जा रही हूँ सारी इन्फॉर्मेशन को मैथ्स के फॉर्म में। हो सकता है बाद में मेरा दिमाग चले कि अच्छा हाँ करके इसको ऐसा करते हैं, हाँ इसको ऐसा करते हैं, बट पहले जितनी जानकारी इकट्ठा की जा सकती है एटलीस्ट उतनी तो जानकारी इकट्ठा कर लो, ठीक है। इसको लिख दिया। सिमिलरली जो मेरे पास ट्रायंगल ए बी सी है, इस ट्रायंगल ए बी सी में ये वाली जो साइड है ए सी, इसको भी एक्सटेंड किया गया था। यहाँ पर भी एक्सटेंड करने के बाद एक पॉइंट लिया गया था जिसका नाम था डी, और बोला गया था कि एंगल बी सी डी जो होगा वो क्या होगा, एक एक्सटीरियर एंगल होगा, है ना, वो क्या होगा, एक एक्सटीरियर एंगल होगा। तो सिमिलरली अगेन हम बाजू में मतलब यहाँ पर क्या लगा सकते हैं, फिर से एक बार अगेन एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। अभी मैं कुछ भी मैथ्स नहीं कर रही हूँ, अभी जो भी इंफॉर्मेशन मुझे डायग्राम में गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है, उस गिवन इंफॉर्मेशन को मैं सिर्फ मैथ्स वाले फॉर्मेट में लिख रही हूँ। अभी तो मैथ्स यानी कि ज्योमेट्री करना शुरू ही नहीं किया है। जो चीज़ आपको टू प्रूव करनी है ना, उस टू प्रूव के बारे में सोचना तो हमने अभी शुरू ही नहीं किया है। अभी तो गिवन को मैथ्स में कैसे लिखते हैं, उस गिवन को मैथ्स में लिखना शुरू किया है, ताकि आगे किसी अननोन सवाल में अगर आपको इसी तरीके का गिवन देखने को मिले तो आपको पता होना चाहिए कि उस तरीके के गिवन को मैथ्स वाले फॉर्म में कैसे लिखा जाता है। खैर, एंगल बी सी डी पर अगर मैं एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगाऊंगी तो उसके दो रिमोट इंटीरियर एंगल्स होंगे, एक एक्स और एक होगा वाई। ठीक है, तो इस तरीके से मुझे मिल गया, एक एंगल बी सी डी की वैल्यू मिल गई और मेरे पास एक आपको वैल्यू मिल गई एंगल ई बी सी की। क्या करूँगी मैं इस एंगल बी सी डी का, क्या करूँगी मैं यहाँ पे इस ई बी सी का, कुछ मतलब तो करने लायक होना चाहिए ना भाई। क्या करें यहाँ पर हम इसका, क्या दिमाग लगाएं, क्या क्या करोगे, क्या सोचा है इसके बारे में, चलो देखते हैं क्या सोचा है।
तो ऐसे केस में अब हम लोगों को आना चाहिए अपने टू प्रूव की तरफ। अब हमें कहाँ पे आना चाहिए? अपने टू प्रूव की तरफ कि भाई टू प्रूव में बोलना क्या चाह रहा है तू, ठीक है, टू प्रूव की तरफ आ जाओ। तो अगर मैं टू प्रूव की तरफ आऊँ तो टू प्रूव में टू प्रूव वाले को क्या चाहिए? एंगल बी ओ सी चाहिए, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल चाहिए उसको। बताओ अब ये वाला एंगल बताओ कहाँ का है? ये वाला एंगल तो ट्रायंगल ओबीसी का है, है ना। ये वाला जो एंगल है बीओसी, ये तो ट्रायंगल ओबीसी का एंगल है। तो अभी जो मैंने पहला कंसेप्ट अपना अप्लाई किया था कि वन बराबर two equal to E B C by two, वहाँ पे तो ये नहीं दिख रहा। जो मैंने दूसरा कंसेप्ट अप्लाई किया था थ्री बराबर four equal to B C D by two, वहाँ पे भी ओ बी सी नहीं दिख रहा, ओ बी सी नहीं, क्या नाम है, बी ओ सी नहीं दिख रहा। जो तीसरा कंसेप्ट अप्लाई किया था E B C equal to X plus Z, वहाँ पे भी आपका बी ओ सी नहीं है, चौथे कंसेप्ट में भी नहीं है, तो बी ओ सी तो मेरे पास है ही नहीं, बट टू प्रूव में तो बी ओ सी बोल रहा है। इसका मतलब मुझको बी ओ सी किसी भी तरीके से क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। जितना भी गिवन डेटा मेरे पास है या जितनी भी चीज़ को मैंने मैथमेटिकल फॉर्मेट में लिखा है, उस किसी भी मैथमेटिकल फॉर्मेट में बी ओ सी आ ही नहीं रहा। It means I have to create B O C, मुझे बी ओ सी क्रिएट करना पड़ेगा, समझ रहे हो। अब बी ओ सी को क्रिएट कैसे करोगे मैडम आप बताओ, बी ओ सी को आप कैसे क्रिएट करोगे? तो कम से कम हमारे अंदर इतनी बुद्धि तो है, हम ये अच्छे से जानते हैं, बोलो क्या, कि अगर मैं इस ई बी सी को मान के चलते हैं डिवाइड बाई टू कर दूं। अब मैं तुम्हें बता रही हूँ कि क्यों डिवाइड बाई टू कर रही हूँ, ठीक है। रीज़न मैंने क्या दिया, हमारे पास बी ओ सी नहीं है, हमें बी ओ सी जनरेट करना पड़ेगा किसी भी तरीके से। हमें क्या करना पड़ेगा, बी ओ सी जनरेट करना पड़ेगा। बी ओ सी क्योंकि टू प्रूफ को होना ना, और टू प्रूफ को अगर बी ओ सी होना तो तुमको बी ओ सी जनरेट करना पड़ेगा। अब बी ओ सी को जनरेट करने के लिए हमें कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे। कैसे चेंजेस? वो ऐसे चेंजेस कि जो एंगल ई बी सी है मेरा, ठीक है, इस एंगल ई बी सी को इसके दोनों तरफ मैं क्या कर रही हूँ, इसको डिवाइड बाई टू कर रही हूँ। इसको मैं क्या कर रही हूँ, डिवाइड बाई टू। वहाँ लिख भी रही हूँ, क्यों करेंगे तुम्हें बता देंगे आगे। डिवाइडिंग बोथ साइड्स, ठीक है, बोथ को ठीक कर लेना, बोथ साइड्स बाई टू। अगर मैं दोनों तरफ टू से डिवाइड करूँगी तो लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगा, ई बी सी अपॉन में टू, राइट हैंड साइड क्या हो जाएगा, X plus Z by two. अब देखो, अब यहाँ पे जो E B C upon two है, थोड़ा सा ऊपर जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, ये देखो E B C upon two को क्या लिखा जा सकता है, पी फॉर पैरेट लिखा जा सकता है, उसको एंगल वन लिखा जा सकता है, एंगल टू लिखा जा सकता है, आपकी मर्जी, आपको जो लिखना है आप लिखो, बट ई बी सी को ऐसा लिखा जा सकता है। क्या E B C by two को पी लिखा जा सकता है? क्या लिखा जा सकता है? E B C by two को पी, यानी कि मैं यहाँ पे E B C by two की जगह क्या लिख सकती हूँ? पी। और यहाँ से मेरे पास पी की वैल्यू कितनी आ गई? X plus Z by two. यहाँ से मेरे पास पी की वैल्यू कितनी आ गई? X plus Z by two. बस यही मेरे काम का था। लेकिन मैडम इससे अभी भी तो बी ओ सी नहीं आया ना, कोई बात नहीं, लेकिन शुरुआत हो गई है, ठीक है। अच्छा, यानी कि E B C by two की जगह क्या डाल दिया? पी। तो इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन, और यहाँ पे इसको रीज़न दे देते हैं फ्रॉम वन, ताकि पढ़ने वाले को समझे कि अच्छा E B C by two की जगह पी डाला गया है, वो भी फ्रॉम वन से देखकर। सेम यही प्रोसेस, सेम यही प्रोसेस हम लोग कहाँ रिपीट करेंगे? इस वाले एक्सटीरियर एंगल में भी सेम यही प्रोसेस। तो वहाँ पे भी वही लिख देते हैं, डिवाइडिंग बोथ साइड्स, ठीक है, dividing both sides by two. तो अगर दोनों साइड्स को टू से डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा? Angle B C D divide by two equal to X plus Y divide by two. अब थोड़ा सा ऊपर जाओ, देखो angle B C D divide by two को क्या कहते हैं? अरे वाह, angle B C D divide by two को तो मैडम क्यू कहते हैं, है ना। तो यानी कि मैं angle B C D divide by two की जगह क्या लिख सकती हूँ? क्यू लिख सकती हूँ, Q equal to X plus Y by two. यानी कि मुझे यहाँ से क्यू की वैल्यू मिल गई, मुझे यहाँ से क्या मिल गई? क्यू की वैल्यू मिल गई। अच्छा, बहुत ही अच्छी बात है। और ये कहाँ से, इसको दे दो इक्वेशन नंबर टू, ताकि पढ़ने वाले को समझ में आ जाए कि अच्छा ये चीज़ कहाँ से लाई गई है, फ्रॉम टू लाई गई है। अच्छा, और जो ये पी की वैल्यू आई इसको नई इक्वेशन नंबर दे देते हैं लेट से थ्री, और जो ये क्यू की वैल्यू आई है इसको नई इक्वेशन नंबर दे देते हैं फोर। लेकिन मैडम अभी भी हम लोगों का एंगल ओ बी सी आपने कैलकुलेट करके ना दिया है, कर लेते हैं कैलकुलेट, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एंगल ओ बी सी कहते किसको है, थोड़ा सा ड्रॉ कर लो, थोड़ा सा ड्राइंग कर लो। देखो यहाँ से इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया, यहाँ से इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया, दोनों एंगल बाइसेक्टर ओ पॉइंट पे मीट करे, बराबर। तो इस एंगल को कहते हैं बी ओ सी, और यही हमको टू प्रूव में चाहिए। बट दूसरी चीज़, इस एंगल को क्या कहते हैं? इस एंगल को मैडम पी कहते हैं। इस एंगल को क्या कहते हैं? इसको क्यू कहते हैं। ये हम लोग पहले ही डिस्कशन कर चुके थे, देखो पी क्यू के बारे में पहले ही डिस्कशन कर चुके थे। तो अब एक काम करिए आप, आपके पास ये जो ट्रायंगल है ना, ये जो आपके पास ट्रायंगल है ओ बी सी, आप इसमें क्या लगाओ? एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ। क्यों? क्योंकि मुझे एंगल बी ओ सी की वैल्यू चाहिए। तो बी ओ सी तो ट्रायंगल में ही आता है, उस पर तो, क्योंकि बी ओ सी पे तो ना तो कोई वर्टिकली लग सकता है, ना कोई लीनियर लग पा रहा है, ना कोई अल्टरनेट लग सकता है, तो उसको फिर एंगल सम प्रॉपर्टी से ही करना पड़ेगा, है ना। तो अब हम लोग पता है क्या कर रहे हैं, अब हम लोग हमारे ट्रायंगल ओ बी सी में क्या लगा रहे हैं, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या लगा रहे हैं, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो चलो आ जाओ फटाफट एंगल सम प्रॉपर्टी को अप्लाई कर दो। तो अब जब तुम उस पर्टिकुलर ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओगे तो उसके तीनों एंगल का एडिशन बराबर कितना हो जाएगा? 180। अब जरा जाके देखो उस ट्रायंगल के तीन एंगल्स कौन है। मैडम एक एंगल तो P है, दूसरा एंगल तो Q है और तीसरा एंगल ये BOC है, है ना। तो इसको क्या मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि therefore P plus Q plus angle B O C is equals to बोलो कितना डिग्री? 180 डिग्री। बिल्कुल लिख सकते हो आप, आपका हक बनता है इसको लिखना, मैंने लिख दिया। अब मैडम लेकिन बी ओ सी की वैल्यू तो अभी भी नहीं आई। मैंने बोला निकालो ना, क्या दिक्कत है, बी ओ सी की वैल्यू ऐसे निकाल लो, वो जो 180 है उस 180 के पास लेकर जाओ, ये माइनस पी हो जाएगा, ये उधर जाके माइनस क्यू हो जाएगा। लेकिन मैडम अभी भी तो बी ओ सी की वैल्यू टू प्रूफ के अकॉर्डिंग नहीं आई, थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। अब आपको P की वैल्यू पता है, बोलो P की वैल्यू कितनी है, देखो देखो हमने ऊपर निकाल के रखी है, अरे वो तो x plus z by two है, हाँ तो यहाँ P की वैल्यू पुट करेंगे आप, बोलो कितनी, ब्रैकेट में, थोड़ा ब्रैकेट का इस्तेमाल करना क्योंकि सामने माइनस साइन है। वैसे यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी है, ये है x plus y by two. कहाँ से लाए मैडम आप ये वैल्यू, ये मैं वैल्यू लाई हूँ from three and four, equation number three and four से उठाकर। क्या करें इन वैल्यू का, क्या करें, अभी भी क्वेश्चन सॉल्व तो हुआ नहीं, टू प्रूफ तो आया नहीं। तो एक काम करो ना, थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो इसको, जितना सिंप्लीफाई कर सकते हो बेसिक मैथ्स के अकॉर्डिंग। चलो करते हैं। जैसा कि तुम जानते हो माइनस साइन के रहने की वजह से सब कुछ क्या हो जाता है, साइन चेंज हो जाती है, यानी कि माइनस एक्स माइनस जेड है ना, और ये चीज़ हो जाएगी अपॉन टू। वैसे माइनस एक्स माइनस वाई, वैसे ये चीज़ क्या हो जाएगी अपॉन टू। अब तुम तो जानते हो कि दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, बराबर। जैसे कल को लिखा है three by two plus nine by two, तो आप उसको क्या लिखोगे, three plus nine by two, है ना, ऐसा लिखोगे, राइट, ऐसा ही लिखोगे, बराबर। तो वैसे ही यहाँ पर आप ये x minus Z और इधर क्या आएगा minus x upon y by two, ऐसा लिख दिए। अब अगर तुम अपनी छोटी सी आंखों को ध्यान लगाओ तो तुम्हें दिखेगा अरे ये माइनस एक्स, अरे ये माइनस एक्स कट गया। कई लोगों को, ठीक है, कई लोगों को लगेगा अरे वाह मैडम देखो ये माइनस एक्स और ये माइनस एक्स कट गया, वो यही सोच के बैठे रहेंगे। बट ये हरकत मत करना। क्यों नहीं करना, क्यों? क्योंकि आपका ये जो साइन है वो साइन चेंज हो गया था। अब उस महान एक्स के आगे भी क्या लगा हुआ है, माइनस लगा हुआ है, तो वो कैंसिल नहीं हुआ। बल्कि एक काम करो, अब पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। जो पूरी इक्वेशन है, ये जो ऊपर आपका आया है एंगल बी ओ सी, इसको पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो।
तो टू से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, ये two times angle B O C हो जाएगा, 180 डिग्री कितना हो जाएगा, 360 डिग्री हो जाएगा। और अगर मैं इसको भी टू से मल्टीप्लाई करूंगी तो ऊपर का टू और नीचे का टू कट जाएगा। यानी कि बेसिकली फ्रैक्शन को हटाने के लिए मैंने पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया ताकि फ्रैक्शन वाली जो क्वांटिटी है ये फ्रैक्शन वाली क्वांटिटी हट जाए। अब अगर फ्रैक्शन वाली क्वांटिटी हट गई है तो माइनस एक्स माइनस एक्स कितना हो गया, minus of two x minus of z minus of y और two times of angle B O C. लेकिन ये तो अभी भी प्रूफ that नहीं हुआ, क्योंकि जो चीज़ हमको क्वेश्चन में टू प्रूव करनी थी वहाँ पे तो मैडम आपको एंगल बी ए सी चाहिए, एंगल बी ए सी चाहिए था आपको, तो वहाँ पे बी ए सी का मतलब आपको सिर्फ क्या चाहिए, एक्स, मतलब लेफ्ट साइड में आपको चाहिए बी ओ सी और राइट साइड में आपको चाहिए 90 minus half times of x, ये चाहिए आपको। अभी आपके पास देखिए क्या है, आपके पास तो एक्स के अलावा यहाँ पे जेड और वाई भी हैं, एक्स के अलावा यहाँ पे तो जेड और वाई भी हैं। तो अब मुझे किसी तरीके से इस जेड और इस वाई को वहाँ से हटाना है। समझ रहे हो क्यों हटाना है? इसीलिए हटाना है क्योंकि टू प्रूव में राइट हैंड साइड में सिर्फ एक्स है, जेड और वाई नहीं है। और हटाने का मतलब ये नहीं होता कि नेक्स्ट स्टेप में जेड और वाई को गायब कर दिया, हटाने का मतलब होता है मैथमेटिकली उस जेड और वाई की जगह कुछ और पुट करना पड़ेगा। खैर कैसे करेंगे पुट, सोचते हैं। जेड और वाई को भी क्या कर सकते हो मैडम, माइनस साइन कॉमन निकाल सकते हो, चलो उतना निकाल के छोड़ दो, ठीक है, उतना निकाल के आप छोड़ दो, इसको एक बॉक्स बना दो, इसको एक इक्वेशन नंबर आप अपना नेक्स्ट वाला दे दो, that is five. अभी ये पूरा सॉल्व नहीं हुआ है क्योंकि अभी राइट हैंड साइड में सिर्फ एक्स चाहिए, जेड और वाई तो हटने का है। अब क्या करें, तो अब हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास जो ट्रायंगल ए बी सी है उस ट्रायंगल ए बी सी में हम लोग क्या, आ, हम लोग क्या लगाते हैं, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देते हैं। अब अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाती हूँ तो देखो ट्रायंगल ए बी सी में टोटल कितने एंगल्स हैं, जरा डायग्राम को देखो, तो तीन एंगल्स हैं, एक है एक्स, एक है वाई, एक है जेड। तो तीनों का एडिशन जो कितना हो जाएगा, वो एडिशन हो जाएगा x plus y plus z बराबर बोलो कितना डिग्री, 180 डिग्री। ये मानते हो। अब जो ऊपर की मेरी इक्वेशन नंबर फाइव है, उस इक्वेशन फाइव में ना मुझे वाई चाहिए ना मुझे जेड चाहिए, तो एक काम करो वाई प्लस जेड को यहीं रहने दो और एक्स को वहाँ उठा कर ले जाओ। तो यानी कि यहाँ से ये पता चलता है कि y plus Z की जगह मैं कितना लिख सकती हूँ, मैं 180 माइनस एक्स लिख सकती हूँ, है ना। मैं y, y plus Z की जगह क्या लिख सकती हूँ, 180 माइनस एक्स लिख सकती हूँ।
बराबर, समझ में आ रही है बात? अच्छा तो अब क्या करें? फिर अब हम लोग प्रॉपर तरीके से स्टेटमेंट लिखते हैं कि from equation number five and equation number six क्या करना है आपको? इक्वेशन नंबर फाइव में जो two times of angle B O C है वो वैसे का वैसी, थ्री सिक्सटी डिग्री वैसे का वैसी, और माइनस ऑफ टू एक्स वैसे का वैसी, माइनस वैसे का वैसी, और z plus Y बोलो या y plus z बोलो, वो दो सेम होते हैं, और उसकी जगह लिख देंगे हम वन एटी माइनस एक्स, ये लिख देंगे हम वन एट्टी माइनस एक्स। क्या अब हमारा टू प्रूफ आ गया? आ गया है, तुम थोड़ा सा भी सॉल्व कर लो, सिंप्लीफाई कर लो, आ गया अब हमारा टू प्रूफ। अच्छा कैसे? ये माइनस साइन से ब्रैकेट को ओपन करो तो ये माइनस वन एटी हो जाएगा और वो प्लस एक्स हो जाएगा। थ्री सिक्सटी में से वन एटी गया, कितना बचेगा? One eighty. Minus two x में से प्लस एक्स चला गया, कितना बचेगा? माइनस एक्स, और two times of angle B O C. अब अगर तुम्हें ध्यान होगा तो जो टू प्रूव है वो टू प्रूव क्या कहता है कि लेफ्ट साइड में सिर्फ बी ओ सी होना चाहिए। तो हमने जो ये बी ओ सी के साथ में जो टू है, इस टू को मैं उठाकर नीचे ले आती हूँ, तो ये टू किसके नीचे जाएगा? ये टू वन एटी के नीचे भी जाएगा और यही टू एक्स के नीचे भी जाएगा, और वन एटी बाई टू तो नाइन्टी हो जाएगा, और एक्स बाई टू वैसे का वैसे ही रहेगा। और हम जानते हैं कि एक्स क्वेश्चन वाले ने किसको कहा था, क्वेश्चन के डायग्राम को अगर आप देखेंगे तो एक्स किसको कहा गया था? बी ए सी को। तो यानी कि यहाँ पे मैंने एक्स की जगह क्या पुट कर दिया? Angle B A C upon में टू, और यहाँ पर आ गया एंगल बी ओ सी। अब देखो यही तुम लोगों का टू प्रूफ था। खत्म क्वेश्चन। तो कैसा है, आप किसी भी क्वेश्चन की स्टेप्स को रटना नहीं चाहिए कभी भी, स्पेशली ज्योमेट्री में कि इसके बाद ये कर लो, इसके बाद ये कर लो। रट के हो सकता है पेपर पे मार्क्स आ जाएं, उस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लो, बट रियलिटी में आपको जब वो क्वेश्चन सॉल्व करने को कोई अदर क्वेश्चन मिलेगा, अननोन सवाल मिलेगा, आप नहीं कर पाओगे सॉल्व। तो देखो इसमें मैंने कुछ भी नहीं किया, जो इतने दिनों से तुम क्लास कर रहे हो तुम्हें शायद अब तक मेरी स्टेप्स, मेरे काम करने का तरीका समझ में आ गया होगा कि मेरे को जब भी एंगल बाइसेक्टर दिखता है, मैं ये लाइन तो हमेशा, इतनी लाइंस तो मैं हमेशा लिख लेती हूँ। मुझे नहीं पता होता है कि आगे पता नहीं उस क्वेश्चन की स्टेप को मुझे कहीं यूज़ करना पड़े या कहीं यूज़ करना ना पड़े, मुझे आइडिया नहीं होता है, बट स्टिल मैं लिख के रख लेती हूँ, हो सकता है कहीं नीड आ गई तो, है ना। तो मेरे को दोनों एंगल बाइसेक्टर दिए थे, मैंने देखो दोनों के लिए वो काम कर लिया। उसके बाद मुझे इतना पता था कि अच्छा यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल है, तो चलो एक्सटीरियर एंगल के लिए भी देखो मैंने वो प्रॉपर्टीज़ लगा ली। फिर बाद में मुझे क्या दिख रहा है कि यार मेरे को तो टू प्रूफ में एंगल बी ओ सी चाहिए और बी एंगल बी ओ सी तो मेरे पास है ही नहीं, अब मैं क्या करूँ। तो मैंने उनको डिवाइड बाई टू किया सच that मुझे पी की वैल्यू मिल जाए, सच that मुझे क्यू की वैल्यू मिल जाए। फिर उस वैल्यू को ताकि मैं नेक्स्ट स्टेप में एंगल सम प्रॉपर्टी में क्या कर सकूँ, पुट कर सकूँ। ठीक है, बस खत्म। बाकी तो सारी कहानी देखो तुम्हारी आंखों के सामने ही है, फिर तो बेसिक अलजेब्रा है, वही काम किया है तुम लोगों के साथ। डन।
ठीक है, तो बस यहाँ पर हम लोग क्या कहते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को रोकते हैं और इसी के साथ तुम लोगों का लाइंस एंड एंगल्स वाला चैप्टर होता है समाप्त। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की तरफ मूव करेंगे। वैसे तो ट्रायंगल्स होता है नेक्स्ट चैप्टर, बट इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर मैं पढ़ाऊंगी वो होगा हेरॉन्स फॉर्मूला, क्योंकि टर्म वन में हेरॉन्स आ रहा है। ठीक है, ट्रायंगल्स अगर पढ़ने बैठेंगे तो ट्रायंगल्स एक्चुअली बहुत लेंदी है, काफ़ी ज़्यादा लेंदी। और मेरा ये वाला एटीट्यूड तो कभी रहता ही नहीं है कि आप एन सी ई आर टी के सोल्यूशंस के वीडियोस बनाकर दे दो और तुम उसको बैठ के रट लो, है ना। अपन उस पर बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करते हैं, एक एक टॉपिक को पढ़ते हैं, उससे रिलेटेड एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कम से कम दस से पंद्रह करते हैं, ताकि जब तक मुझे ये सेंस ऑफ फीलिंग ना आ जाए कि हाँ इस लड़के या इस लड़की को अब इसके जैसे कोई अगर अननोन सवाल देखने को मिले एग्जाम हॉल में तो वो बना सके। तो ऐसे में ट्रायंगल्स की प्रैक्टिस जो करवानी होगी वो गॉड लेवल पे करानी होती है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि आप वैसे तो छोटी क्लासेस में कॉन्ग्रुएंसी पढ़ते हो, I think seventh में पढ़ते हो, बट याद वाद कुछ रहता नहीं है और पर समझा हुआ भी कुछ रहता नहीं है, तो इनडायरेक्टली ये तुम्हारे लिए एक नई दुनिया हो जाती है पूरी तरीके से, है ना। तो उसमें टाइम लगता है उसको सीखने में, तो इसीलिए हम लोग पहले आगे का जो छोटा चैप्टर है हेरॉन्स, पहले उसको फिनिश ऑफ करेंगे और साथ ही साथ में स्टैटिस्टिक्स को फिनिश ऑफ करेंगे। ये दोनों टर्म वन में आ रहे हैं, ठीक है। पहले ये दोनों चैप्टर्स को फिनिश ऑफ करेंगे, ये दोनों पंद्रह दिन के अंदर हो जाएंगे। फिर जैसे ही ये दोनों कंप्लीट होते हैं फिर हम लोग मूव करेंगे आपके ट्रायंगल्स में, ताकि मेंटल शांति हमको रहे कि अरे बस यही चैप्टर हमारा एक चल रहा है और ये हमारा आखिरी चैप्टर है सिलेबस का, उसके बाद हम लोगों का टर्म वन का सिलेबस खत्म हो जाएगा। अदरवाइज मैं ट्रायंगल्स कराने जाऊंगी तो ट्रायंगल्स को ख़त्म होने में ही बहुत वक्त लग जाएगा और दिमाग में ये भी एक प्रेशर रहेगा कि सर अरे अरे अभी तो हमारे दो चैप्टर्स बाकी हैं मैथ्स के और हम प्रैक्टिस कब करेंगे, ज़्यादा हम लोगों की प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी, अच्छा पेपर नहीं जाएगा। इसीलिए पहले हेरॉन्स और स्टैटिस्टिक्स को पढ़ के ओवर करेंगे, फिर सुकून से बैठ के ट्रायंगल्स को करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे। ठीक है, चलो फिलहाल इस आखिरी वीडियो के साथ लाइंस एंड एंगल्स की क्लास को ओवर करते हैं।